बोपाल के ग्यान गंगा स्कूल हॉस्टल में 8 साल की मासूम बच्ची के साथ हुई दुषकर्म की घटना पर राजनेतिक ब्यान बाजी तेज हो गई है। कॉंग्रेस ने घटना की निंदा करते हुए प्रदेश की कानून विवस्ता पर सवाल उठाये हैं। बोपाल के ग्यान गंगा स्कूल छात्रावास में 8 साल की बच्ची के साथ दुषकर्म मामले को लेकर कॉंग्रेस प्रदेश अद्यक्ष जीतू पत्वारी ने कहा कि सबसे ज्यादा रेप MP में हो रहे हैं। आप बोपाल में 8 साल की बच्ची के साथ रेप हुआ है। जिन बच्चियों के साथ रेप होता है। उनके परिवार वालों से मिलने पर यह एफ आयार करते हैं। क्या आप जागोगे प्रदेश वासियों देखो यह जिन बेटियों के साथ रेप होता है। उनके परिवार से मिलने पर रेफायर करते हैं। होते हैं, तो मुख्य मंत्री मुस्कुराता कैसे, ताली कैसे बजबाता, भाषन कैसे देता है। आप रोज भाषन देते हैं। बजाओ बजाए ताली इसलिए बजाए ताली की 30 साल के इतिहास में सबसो ज़्यादा क्राइम अगर हो रहे हैं तो इसी मद्यप्रदेश में हो रहा है दो लाग बहने यहां से गायब हो गई रोज 17 बलातकार होते हैं हमारे इसलिए ताली बजाए शर्मानी चाहिए मुख्यमंत्री जी को मेरे पर भायर की इसलिए कि मैं परिवार से मिला मुझे फांसी दोगे तो भी मिलूँगा वही कॉंग्रिस वीडिया प्रभारी मुकेश नायक ने घटना पर कहा कि नैशनल क्राइम ब्यूरो रिपोर्ट के मताबिक मद्य परदेश छेडचार बलातकार और महिला के साथ हो रही अमान्य घटनाओं में नंबर वन पर है सबसे बड़ी चिंता की बात यह है कि सरकार के रहते हुए महिला यहां सुरक्षित नहीं है मुकेश नायक ने कहा कि ऐसा बताया जा रहा है कि जिस वेक्ति ने बच्ची के साथ घिनोनी हरकत की है उसके किसी मंत्री के साथ व्यापारिक संबन्द है इसी के चलते अभी तक घटना पर कोई कारेवाही नहीं हुई है गोपाल की ये घटना मुक्ष मंत्री और सासन की नाक के नीचे हुई है मैं मद्ददेश की सरकार से ये मांग करता हूँ कि जो भी इसमें दोशी है ऐसी जन्चर्चाह में किसी का नाम नहीं लूगा कि भारती जन्ता पार्टी के एक मंत्री के साथ उनके व्यापारिक संबन्द है जो इस घटना में शामिल है और ऐसी भी चर्चा है कि वो भारती जन्ता पार्टी से जुड़े हुए है जिनका नाम इस घटना में आ रहा है आप देख रहे हैं डखल न्यूज झाल झाल कि रहा है याल